हेलो गाइस, आपके अपने यूट्यूब चैनल English Ka JAJBA में आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम class 12 poem 3 keeping quiet composed by Pablo Neruda के बारे में डिस्कस करेंगे। यह पोएम एक anti war poem है, यानी कि युद्ध विरोधी पोएम है। इस पोएम में पोएट हमें बताता है कि किस प्रकार जब हमें गुस्सा आता है तो हमें अपने आप को किस प्रकार शांत करना चाहिए, हमें 12 तक काउंट करना चाहिए। और स-, वह चाहता है कि जो संसार के सभी लोग हैं कुछ देर के लिए उन्हें अपनी सारी प्रतिक्रियाएँ छोड़ देनी चाहिए, हमें बिना बोले खड़ा होना चाहिए और अपने बाजू भी नहीं हिलाने चाहिए। Let's recite the poem. पहले स्टेंजा में कवि हमें सजेस्ट करते हुए बताता है कि now we will count to 12 and we will all keep still. अब हम 12 तक गिनती करेंगे, काउंट करेंगे और हम सब ऑल कीप स्टिल, बिल्कुल शांत रहेंगे, शांत हो जाएँगे। For once on the face of the earth let's not speak in any language. For once, एक बार फिर, on the face of the earth, इस धरती पर हम किसी भी भाषा का, let's not speak in any language, हम किसी भी भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे, यानी कि बिल्कुल शांत खड़े हो जाएँगे। Let's stop for 1 second and not move our arms so much. और कवि कहता है कि हम एक पल के लिए सभी रुक जाएँगे, शांत हो जाएँगे, स्थिर हो जाएँगे। And not move our arms so much, और अपने बाजुओं को नहीं हिलाएँगे, यानी कि थोड़ी सी भी चहल पहल नहीं होगी। It would be an exotic moment. और कवि कहता है कि यदि ऐसा हुआ तो यह एक अद्भुत क्षण होगा। विदाउट रश, जिसमें कोई भागदौड़ नहीं होगी। विदाउट इंजन्स, जिसमें कोई शोर शराबा नहीं होगा। We would all be together in a sudden strangeness. और कवि कहता कि यदि ऐसा हुआ तो हम सब अजीब तरीके से एक दूसरे के निकट आ जाएँगे। सेकंड स्टेंजा में पोएट सजेस्ट करता है fisherman in the cold sea would not harm whales. मछुआरे समुद्र में वेल्स मछलियों को हानि नहीं पहुंचाएँगे। हार्म का मीनिंग होता है हानि पहुंचाना। And the man gathering salt, और वो व्यक्ति जो वहाँ पर साल्ट इकट्ठा कर रहे हैं, नमक इकट्ठा कर रहे हैं, would look at his hurt hands, और उन्हें समय मिल जाएगा अपने घायल हाथों को देखने का। हर्ट का मीनिंग होता है घायल। Those who prepare green wars, और वो व्यक्ति जो युद्धों की तैयारी कर रहे हैं। वार्स विद गैस, गैसों का युद्ध। वार्स विद फायर, आग का युद्ध। उन्हें ये बता दे कि victory with no survivors, survivors का मीनिंग होता है बचे हुए व्यक्ति, यानी कि जो व्यक्ति बचेंगे युद्ध के बाद उनके लिए जीत का कोई महत्व नहीं होगा। Would put on clean clothes, और वो व्यक्ति भी बिल्कुल साफ सुथरे कपड़े पहनेंगे। And walk about with their brothers, वो भी अपने भाइयों के साथ चलेंगे। In the shade doing nothing, छाया में आराम से चहलकदमी करते हुए। In the third stanza poet says what I want should not be confused with total inactivity. Inactivity का मीनिंग होता है निष्क्रियता, कंफ्यूज्ड, पजल होना। तो पोइट कहता है कि जो मैं चाहता हूँ, what I want should not be confused, उससे आप भ्रम में न पड़े, उससे कंफ्यूज न पड़े हो, उससे उलझन में ना हो। विद टोटल इनएक्टिविटी, उससे पूर्णतः निष्क्रियता मत समझे। Life is what it is about, जीवन ही इन सब का केंद्र है, केंद्र बिंदु है, सेंटर पॉइंट है। I want no truck with death, truck का मीनिंग है संबंध रखना। तो पोइट कहता है कि मैं मौत के साथ कोई संबंध नहीं रखना चाहता। If we were not so single minded about keeping our lives moving, और पोइट कहता है कि यदि हम अपने जीवन को चलाने के लिए सिंगल माइंड नहीं होंगे, दृढ़ निश्चय नहीं होंगे, तो एक बार फिर and for once could do nothing, एक बार फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते। In the fourth stanza poet says that perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves. कवि कहता है कि शायद अ ह्यूज, ह्यूज होता है विशाल, साइलेंस चुप्पी, एक बड़ी जो चुप्पी, विशाल जो चुप्पी होती है या शांत रहना, might interrupt this sadness of never understanding ourselves, हम कभी स्वयं को न समझ सकने की इस उदासी को तोड़ सकते हैं एक ह्यूज साइलेंस के द्वारा। And of threatening ourselves with death, और स्वयं को हमेशा मृत्यु से थ्रेटनिंग, डराना, अपने आप को जो हम डराने, डराते रहते हैं उस डर से हम आज़ाद हो सकते हैं। Perhaps the earth can teach us as when everything seems dead and later proves to be alive. और कवि कहता है कि इस धरती से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, जैसा कि as when everything seems dead, जब प्रत्येक चीज़ हमें मृत दिखाई देती है, मरी हुई दिखाई देती है, and later proves to be alive, और बाद में वो जीवित साबित होती है। इसका उदाहरण हम अर्थ से ले सकते हैं, जैसे अर्थ हमारे लिए शांत रहकर भी बहुत कुछ काम करती है।
पोइट कहता है now I will count up to twelve, अब मैं बारह तक गिनती करूंगा। And you keep quiet and I will go, और तुम चुप हो जाओगे और मैं चला जाऊंगा। इस प्रकार कवि ने इस पोयम में यहाँ बारह की संख्या बारह घंटों की घड़ी के द्वारा कंपेयर की गई है। कवि के कहने का अर्थ है कि यदि हम बारह घंटे तक अपने आप को शांत रखते हैं तो हमारे पास अपने आप का मूल्यांकन करने के लिए कंप्लीट समय होगा। हमें जीवन की भागदौड़ और चिंताओं से राहत मिल सकती है और इस प्रकार हम अपने आप को शांत रखकर हम अपनी समस्याओं का समाधान आसानी से निकाल सकते हैं। इस प्रकार प्यारे बच्चों, ये थी आपकी पोयम कीपिंग क्वाइट, यानी कि शांत रहना। इसमें पोएट ने हमें संदेश दिया है कि हमें बिल्कुल शांत रहकर अपना विश्लेषण यानी कि सेल्फ introspection, आत्मविश्लेषण करना चाहिए। उम्मीद है आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब जो आपको वीडियो के अंत में ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए गए हैं, इन्हें लर्न कर ले और अपनी नोटबुक में राइट कर ले। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।